Hi, this is Shruti and welcome to learn Marathi easily. आज हम कुछ और सर्वनाम देखेंगे। ये सर्वनाम का सेकंड पार्ट है। अगर आपको मराठी सीरियसली सीखना है तो आप पार्ट वन भी ज़रूर देखिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आपको ये वीडियो वैल्यूएबल लगे, आपको कुछ सीखने मिले, तो प्लीज़ चैनल को subscribe कीजिए और Bell icon भी दबाइए ताकि आपको नए वीडियो के सारे notifications मिले। तो चलिए शुरू करते हैं सर्वनाम पार्ट टू। आप को मराठी में तुम्ही कहते हैं। आप मतलब तुम्ही। फॉर एग्जाम्पल, आप शिक्षक हो। आप शिक्षक हो को मराठी में कहते हैं तुम्ही शिक्षक आहात। तुम्ही शिक्षक आहात। आपने को भी मराठी में तुम्ही ही कहते हैं। आपने मतलब तुम्ही। फॉर एग्जाम्पल, आपने समोसा खाया। आपने समोसा खाया को मराठी में कहेंगे तुम्ही समोसा खाल्लात। तुम्ही समोसा खाल्लात। आपको तुम्हाला। आपको तुम्हाला। आपका तुमचा। आपका तुमचा। आपकी तुमची। आपकी तुमची। आपके तुमचे। आपके तुमचे। आपके पास। आपके पास को मराठी में कहेंगे तुमच्याकडे। आपके पास तुमच्याकडे। आपके लिए मतलब तुमच्यासाठी। आपके लिए तुमच्यासाठी। आपके बिना मतलब तुमच्याशिवाय। आपके बिना मतलब तुमच्याशिवाय। आपके साथ। आपके साथ को मराठी में कहेंगे तुमच्यासोबत। आपके साथ मतलब तुमच्यासोबत। आप पर। आप पर को मराठी में कहेंगे तुमच्यावर। आप पर तुमच्यावर। आप जैसा। आप जैसा मतलब तुमच्यासारखा। आप जैसी तुमच्यासारखी। आप जैसी तुमच्यासारखी। आप जैसे। आप जैसे तुमच्यासारखे।
हम। अब हमको मराठी में आम्ही और आपण दोनों कहते हैं। अब हम देखते हैं कि आम्ही कब कहते हैं और आपण कब कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हम गायक हैं। हम गायक हैं को मराठी में कहेंगे आम्ही गायक आहोत। आम्ही गायक आहोत। अब यहाँ हम दूसरों को बता रहे हैं कि हम गायक हैं। अगर हम खुद ही एक दूसरे को बता रहे हैं कि हम गायक हैं तो मराठी में हम आपण का यूज़ करेंगे। मतलब हम कहेंगे आपण गायक आहोत। आपण गायक आहोत। हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं। चलो हम समोसा खाते हैं। अरे मुझे पता है आपको समोसा पसंद है, लेकिन हम समोसा वमोसा खाने नहीं जा रहे हैं भाई, मैं तो सिर्फ एग्जाम्पल दे रही हूँ। ओके, तो चलो हम समोसा खाते हैं को मराठी में कहेंगे चला आपण समोसा खाऊया। चला आपण समोसा खाऊया। हमने को मराठी में आम्ही कहते हैं। हमने मतलब आम्ही। हमको आम्हाला। हमको आम्हाला। हमारा आमचा। हमारा आमचा। हमारी आमची। हमारी आमची। हमारे आमचे। हमारे आमचे। हम पर आमच्यावर। हम पर आमच्यावर। हम जैसा आमच्यासारखा। हम जैसा आमच्यासारखा। हम जैसी आमच्यासारखी। हम जैसी आमच्यासारखी। हम जैसे आमच्यासारखे। हम जैसे आमच्यासारखे। अब इस वीडियो में हमने अब तक जितने सर्वनाम देखे हैं उनको रिवाइज़ करते हैं। तो देखा आपने कितना इजी था मराठी सर्वनामों को सीखना।
एक बहुत ज़रूरी बात कहना चाहूँगी, अगर आपको मराठी सीरियसली सीखना है, अगर आपको मराठी सीरियसली फ्लुएंटली बोलना सीखना है, तो आप पिछले videos को ज़रूर रिवाइज़ कीजिए। Revision is the key. Videos के बारे में अगर आपको कोई भी सजेशंस देने हो या फिर आपकी marathi language के बारे में कोई स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट हो, स्पेसिफिक नीड हो, तो उसे भी आप कमेंट में लिख सकते हैं। हम उसके बारे में वीडियो ज़रूर बनाएंगे। ओके, इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, ताकि उनका भी फ़ायदा हो। नए videos के बारे में सारे notifications मिलने के लिए चैनल को subscribe कीजिए और bell icon दबाइए। Okay, till then take care, bye bye.